Hello friends, welcome back to my channel Doon valley food. कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब लोग अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने पिज़्ज़ा की रेसिपी लेके आई हूँ और जो बच्चों का तो बहुत ज़्यादा फेवरेट होता है। बच्चों को तो हर दूसरे दिन पिज़्ज़ा चाहिए। तो आज हम बनाएंगे चीज़ बर्स्ट पिज़्ज़ा, जो कि बिल्कुल मार्केट जैसा होने वाला है। यहाँ देख सकते हैं आप, ये कितना अच्छा पिज़्ज़ा है, इतना सॉफ्ट है। जब ये हम घर पे बनाएंगे तो बच्चे बार-बार बनाने की इसको डिमांड करेंगे। तो चलिए पिज़्ज़ा की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम refined flour, baking soda, baking powder, salt, sugar and curd का यूज़ करेंगे। तो चलिए हम अब इसका डो प्रिपेयर कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक कप अपना रिफाइंड फ्लोर यानी कि मैदा ले लिया है और इसमें हम अपना हाफ स्पून सॉल्ट ऐड करेंगे। हाफ स्पून ही हमने शुगर ऐड की है और इसमें one fourth spoon baking soda, three fourth spoon हमने बेकिंग पाउडर ले लिया है। इस सारे इंग्रेडिएंट को हम अच्छे से मिक्स करेंगे और अब हम अपना मिक्स करने के बाद जो हमने कर्ड लिया है उसे हम इसका डो प्रिपेयर करेंगे। फ्रेंड्स, अगर हम इसके लिए जितनी भी हमारी पुरानी दही है वो हमारे इस डो के लिए बहुत अच्छी रहेगी। तो चलिए हम अपना डो प्रिपेयर कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमें डो को अच्छे से नीट करना है और देखिए यहाँ मेरा अब डो लगभग रेडी है और अब हमें इसमें साथ में ही ऑयल लगाते रखना है। ये मैंने रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया है और हमें ऑयल लगाने के बाद इसको अच्छे से पटक पटक के अच्छे से नीट करना है। ऑयल लगाने से ये सॉफ्ट हो जाएगा। जब ये हमारा पिज़्ज़ा तैयार होगा ना तो इस ऑयल की वजह से ये बहुत सॉफ्ट होगा। तो अब हमारा ये जो डो है वो लगभग रेडी हो चुका है और अब हम इसको रेस्ट के लिए रख देते हैं। हम इसे 10 मिनट के लिए साइड रखेंगे और फिर हम अपने आगे की प्रिपरेशन कर लेंगे। तो अब हम अपने टॉपिंग तैयार कर लेते हैं।
यहाँ पर मैंने येलो, रेड, ग्रीन तीनों कलर की कैप्सिकम ले ली है और अपनी अनियन एंड पनीर ले लिया है। आप अपने पसंद के, अपने बच्चों के पसंद के वेजिटेबल ले सकते हैं। और यहाँ पर हमने एक गैस पे एक कढ़ाई में सॉल्ट रख दी है गर्म करने को। और यहाँ पर हम अपना पिज़्ज़ा बेस रेडी करेंगे। और इसके लिए हमने जो अपना डो था उसके तीन पार्ट कर लिए हैं और तीन में से दो पार्ट को हम एक जगह कर लेंगे और एक पार्ट को एक जगह। तो यहाँ पर मैंने एक पार्ट को लिया है अभी और इसकी एक पतला सा बेस बना के, पतली सी रोटी इसकी बना के हम हम इसको तवे पर डाल देंगे। हमने गैस की फ्लेम लो ही रखनी है और इसको सिर्फ हमें हल्का सा कलर चेंज होने तक ही इसको दोनों साइड से सेकना है। तो यहाँ पर मेरा ये ऐसे जैसे अब मैंने पलट दिया है, बस इतना ही हमें ये सेकना है। अब इस टाइम पे हम अपना इसमें छेद कर लेंगे फोक से, जिससे कि हमारा पिज़्ज़ा है वो फूले ना। तो ये हमारा अब जो रोटी है वो रेडी हो चुकी है। अब हमें उतार के एक साइड कर लेनी है। अब जो हमारी दो बाकी बचे हुए पेड़े थे उसको हम एक साथ मिला के उसकी भी बड़ी सी रोटी बना लेंगे। जो हमने जो साइज़ बनाया था इससे पहले उससे थोड़ा सा हमें बड़ा ही रखना है। तो देखिए ये मैंने उस वाले जो पहले वाली रोटी थी उससे थोड़ा बड़ा रखना। साथ ही में हम अब एक प्लेट पे बटर लगा के प्लेट को रेडी कर लेंगे और इस पे हमने जो मक्के का आटा होता है वो स्प्रिंकल कर देना है नीचे। और इस पे जो ये हमारा बेस हमने रेडी किया है बेल के, वो बेस हम इसमें रख देंगे। और इसको भी हम फोक की हेल्प से इसमें छेद कर लेंगे। और अब हम इस पे चीज़ स्प्रेड स्प्रेड कर लेंगे अच्छे से। और देखिए चीज़ हमें इतना ही लगाना है, हमें साइड से एक से डेढ़ इंच तक छोड़ना है, क्योंकि जो हमारी चीज़ है वो मेल्ट होती है और वो साइडों में भी आ सकती है, इसलिए हमें ये एक से डेढ़ इंच साइड में छोड़ देना है। और क्योंकि हमें दूसरी रोटी जब इसमें रखेंगे तो उसको भी जगह चाहिए इन दोनों के बीच में। जब मेल्ट होता है तो चीज़ अपने आप ही आ जाएगा। तो हम इस अब जब दूसरी रोटी रखेंगे तो साइड में हमें इसको स्टिक करने के लिए वाटर लगाना है।
और इस तरह से हमें इसको दोनों जो बेस हैं उनको लगा देना है और फोक की हेल्प से साइड में इनको चिपका देना है। और अब हम अपने सॉस इसमें ऐड करेंगे। सबसे पहले हम अपना टमाटो सॉस लेंगे, वन स्पून वन स्पून ही हमने सेजवान सॉस लिया है। वन स्पून हम पिज़्ज़ा सॉस ले लेंगे और इन तीनों को अच्छे से मिक्स करते हुए हमें फैला लेना है। अब हमें मोज़रेला चीज़ पूरे में स्प्रेड कर देनी है अच्छे से। और अब हम अपने इस पे टॉपिंग्स रख देंगे। आपको जो भी टॉपिंग्स पसंद है, जो भी वेजिटेबल पसंद है, आप वो रख सकते हैं। मेरे पास इस टाइम यही अवेलेबल थी, आप कॉर्न भी रख सकते हैं। तो उसके बाद ऊपर से हमें फिर से मोज़रेला चीज़ स्प्रेड कर देना है। और अब लास्ट में हम इसमें oregano, mix herb, chilli flakes ये स्प्रिंकल कर देंगे। और जो हमारा ये साइड है ना इस पिज़्ज़ा की, इस साइड में हमें ये बटर लगाना है। इससे हमारा जो पिज़्ज़ा है वो सॉफ्ट बना रहेगा। और अब हम अपने पिज़्ज़ा को रख देंगे। देखिए हमने सॉल्ट के ऊपर एक स्टैंड रखा है, आप ऐसे ही स्टैंड रख का यूज़ कर सकते हैं। और फिर हम इसे हाई फ्लेम पे 15 मिनट के लिए पकाएंगे। 15 मिनट के बाद ये मेरा पिज़्ज़ा बिल्कुल रेडी हो चुका था। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। और अब हम इसको अपने प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए लग रहा है ना बिल्कुल मार्केट जैसा पिज़्ज़ा। ये टेस्ट में भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो फ्रेंड्स आप भी इसको अपने घर पे ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। And friends, if you like my video, please don't forget to like, share, comment and subscribe to my channel Doon Valley Food. See you soon in the next video with new recipe. Till then, bye bye.